Hello everyone, welcome to my channel logic pathshala. So आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करने वाले हैं, that is CET, यानी उसे हम क्या कहते हैं, Common Eligibility Test. क्या है ये, इसके अंडर में क्या है, क्या पूरी इसकी प्रोसेस है, कैसे कैसे ये सारी चीज़ें होंगी, तो आज हम इसी वीडियो में ये कवर अप करेंगे ताकि आपके पास कोई भी इससे चीज़ से रिलेटेड डाउट ना रहे। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि अब आने वाले एग्ज़ाम्स आपके कैसे होने वाले हैं, क्या-क्या सिलेबस उनका होने वाला है। ठीक है, तो आपको किस तरीके से प्रिपेयर रहना है, तो ये सारी चीज़ें आपको पहले पता होनी चाहिए, तभी आप एग्ज़ाम की तैयारी को अच्छे से कर पाओगे। ठीक है, तो चलिए जानते हैं क्या है। देखिए यहाँ पर एक वर्ड आया है nra। nra क्या है? National recruitment agency. पहले क्या होता था, देखिए जब आप एग्ज़ाम देते थे तो जो आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम्स होते थे तो अलग-अलग एजेंसी उसको कंडक्ट कराती थी। भाई अगर आपका SSC का एग्ज़ाम है तो वो अलग एजेंसी कंडक्ट करा रही है, BANK के जितने भी आईबीपीएस वाले एग्ज़ाम्स है वो कोई कंडक्ट करा रहा है, रेलवे वाले जो है वो कोई और कंडक्ट करा रहा है। तो क्या होता था, बहुत सारी एजेंसी जो है वो अलग-अलग एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराती थी, बच्चों को अलग-अलग फॉर्म भरने पड़ते थे। तो क्या होता था, बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती थी। अब इन सारी चीज़ों को ख़त्म कर दिया है और सभी के लिए, यानी किसके लिए, सभी में हम किसकी बात कर रही हैं, BANK, SSC और रेलवे, तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। इन तीनों की ही बात हो रही है, कभी दूसरे एस्पिरेंट्स भी समझ लें। ठीक है, अभी सिर्फ इतना ही आया है तीन के लिए। ठीक है, तो क्या अब बोल दिया है कि भाई जो BANK है, SSC है और रेलवे है, इन तीनों के लिए सिर्फ एक ही एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। और ये एप्लीकेबल कब से होने लगेगा, 2021 से, यानी अगले साल से एप्लीकेबल होगा। अब आप कहेंगे भाई आपने जो फॉर्म भर रखे हैं उनका क्या होगा, तो देखिए जो भी आपने अभी तक फॉर्म भर रखे होंगे, जैसे SSC के अभी एग्ज़ाम्स नहीं हुए हैं, CHSL का नहीं हुआ है अभी, CGL का भी होने वाला है। ठीक है, तो जो भी एग्ज़ाम अभी नहीं हुए हैं, जिनके फॉर्म आपने भरे हैं, उनका जो भी पूरा पैटर्न है वो पहले की तरह ही होगा जैसे पहले होता था। लेकिन अब आप जो अगले साल से नए फॉर्म भरोगे ये उनके लिए एप्लीकेबल होगा। ठीक है, तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि भाई हमने तो एग्ज़ाम अभी दिए ही नहीं है तो इनमें भी क्या एक ही एग्ज़ाम होगा। ठीक है, तो जो फॉर्म भर रखे हैं उनके लिए सबके लिए अलग-अलग एग्ज़ाम होंगे, जो पैटर्न चलता आ रहा है उनके लिए वही फॉलो होगा। ठीक है, ये एग्ज़ाम ये एप्लीकेबल कब से होगा, अगले साल से। अब आप जब नेक्स्ट ईयर कोई फॉर्म भरोगे ना तो सिर्फ सभी के लिए एक ही फॉर्म भरा जाएगा, चाहे वो BANK हो, SSC हो या फिर रेलवे हो। तो nra को एक एजेंसी, सभी एजेंसी को ख़त्म करके एक बॉडी बनाई गई है और इसी ही को ये कहा गया है nra। तो nra ही जो है वो कंडक्ट कराएगा अब आपकी, आपका जो है वो ये एग्ज़ाम। अब क्या है देखिए इसमें, यहाँ पे क्या होगा, देखिए nra जो कंडक्ट कराएगा ये जो CET, यानी क्या बोला है हमने इसे, Common Eligibility जो टेस्ट है, ये एक साल में दो बार कराया जाएगा। ध्यान रखना है आपको कि एक साल में दो बार होगा। ये सिर्फ प्रीलिम्स होगी, ये सिर्फ प्रारंभिक परीक्षा होगी। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा समझाऊं, जैसे आपका SSC है, तो SSC में क्या होता है, टायर फर्स्ट होता है, टायर सेकंड होता है, उसके बाद टायर थर्ड भी होता है। तो सिर्फ आपका टायर फर्स्ट जो है ना उसके लिए ही ये कॉमन एग्ज़ाम होगा, चाहे वो बैंकिंग का हो रेलवे का हो, ठीक है। तो सभी का सिर्फ टायर फर्स्ट के लिए कॉमन एग्ज़ाम होगा, बाकी आपका जो टायर सेकंड होगा, टायर थर्ड होगा, वो अलग-अलग एजेंसी कराएंगी, SSC अपना कराएगी, BANK अपना कराएगी, रेलवे अपना कराएगी, ठीक है। ओनली किसके लिए है ये, प्रीलिम्स के लिए है कि भाई जब भी आप SSC का टायर फर्स्ट वाला एग्ज़ाम दोगे तो ये सभी का एक ही होगा। अब भाई जितने BANK वाले एस्पिरेंट्स होंगे वो भी उसी एग्ज़ाम में बैठेंगे, SSC वाले एस्पिरेंट्स होंगे वो भी उसी एग्ज़ाम में बैठेंगे, रेलवे वाले एस्पिरेंट्स होंगे भाई वो भी उसी एग्ज़ाम में बैठेंगे। तभी मैंने आपसे बोला है कि अब ये ना करें कि भाई ये बैंकिंग में आएगा, ये हमारी में नहीं आएगा तो हम इसे नहीं पढ़ेंगे। अब आपको सब कुछ पढ़ना पड़ेगा। सिलेबस अभी नहीं दिया गया है, देखिए सिलेबस जब आएगा तब आपको बता दिया जाएगा। ओनली इतना पता है कि अब आपका एक ही एग्ज़ाम होगा, अलग-अलग आपको प्रीलिम्स देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अलग-अलग भागना नहीं पड़ेगा कि भैया ओहो BANK का आ गया चलो BANK का देने चलो, SSC का आ गया SSC का देने चलो, ठीक है, ऐसे नहीं भागना पड़ेगा आपको। इसके अलावा और भी यहाँ पे क्या चीज़ आपके लिए रखी गई है, तो देखिए यहाँ पर क्या है, ये जो एजेंसी एग्ज़ाम कराएगी ये बारह लैंग्वेजेस में कराएगी। पहले तो किस में होती थी, खाली हिंदी और इंग्लिश में एग्ज़ाम आता था, आपसे लैंग्वेज चूज़ करने के लिए बोल दिया जाता था कि या तो हिंदी या इंग्लिश। लेकिन अब आपको हिंदी इंग्लिश के अलावा टोटल बारह लैंग्वेजेस में ये एग्ज़ाम देखने को मिलेगा। एंड इन फ्यूचर ये देखा जा रहा है तो जो आपके संविधान में बाईस लैंग्वेजेस है ना, तो कोशिश ये हो सकती है मे बी इन फ्यूचर हो सकता है कि एग्ज़ाम टोटल इन बाईस लैंग्वेज में हो जाए, ठीक है। लेकिन अभी के लिए कितनी लैंग्वेजेस का ध्यान रखना है, बारह लैंग्वेजेस। बारह लैंग्वेजेस में ये क्या है आपका एग्ज़ाम होगा। इसके अलावा देखिए क्या क्या इसमें और है, ये तीन साल के लिए वैलिड होगा भाई, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हो गई। पहले क्या होता था, प्रीलिम्स आप देते थे, प्रीलिम्स क्लियर हो गया, चलो भाई मेंस में चलो, भाई प्रीलिम्स क्लियर करने के बाद ही तो जाओगे ना टायर टू में, टायर टू में चले गए, और भाई यहाँ पर क्या हो गया, टायर टू में आप रह गए, यहाँ पे डिस्क्वालीफाई हो गए, ये क्लियर आपसे नहीं हुआ। अगले साल क्या करना होता था, फिर से प्रीलिम्स देना पड़ता था, फिर टायर टू में आते थे, फिर रह गए, फिर प्रीलिम्स देना पड़ता था। तो अब ये झंझट ख़त्म हो गया है। अब अगर आपने जो CET है वो क्लियर कर लिया, मान लीजिए आपने मेरिट लिस्ट क्लियर कर ली उसकी, तो ये तीन साल के लिए वैलिड हो जाएगा। आपको बार बार फर्स्ट वाला टायर देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्ट क्या कर सकते हो, सेकंड टायर दे सकते हो अगर आपने मेरिट लिस्ट को क्लियर कर लिया, ठीक है। मेरिट लिस्ट तो लगेगी ना भाई। मान लीजिए देखिए मैं आपको एग्जांपल दूं कि दो सौ नंबर का पेपर है और आपके जो नंबर है वो वन फिफ्टी नाइन आ गए, ठीक है, और मेरिट कितने पे गई है, वन फोर्टी फाइव पे गई है, तो भाई आपने मेरिट से क्लियर कर लिया। सो ये जो आपके मार्क्स होंगे तीन साल के लिए वैलिड ये रहेंगे, आप तीन साल के लिए प्रीलिम्स को देने की ज़रूरत नहीं होगी, आप सिर्फ टायर सेकंड और टायर थर्ड पे फोकस करोगे, ठीक है।
अब यहाँ पे आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई यहाँ से हम बैंकिंग में कैसे जाएंगे, भाई एग्ज़ाम तो हो गया, चलिए अब क्या होगा। देखिए यहाँ पे क्या होगा, जब आपकी SSC वाली लिस्ट लग जाएगी, एक बैंकिंग वाली लिस्ट लग जाएगी, रेलवे वाली लिस्ट लग जाएगी, सबकी मैरिट लिस्ट लग जाएगी। सो आपने क्लियर कर लिया तो आप SSC में जा सकते हो, अगर आपको SSC के आगे बढ़ना है, बैंकिंग में जा सकते हो, रेलवे में जा सकते हो, ठीक है। बाकी फिर तो आगे अपना अपना सब लोग अलग अलग कराएंगे। बस ये सिर्फ किसके लिए है, प्रीलिम्स के लिए है, ठीक है। और तीन साल के लिए वैलिड होगा। ये बहुत ही आपके लिए जो है वो आपके लिए जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे क्या है, कोई भी यहाँ पे रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, आप कितने बार भी इसको अटैम्प्ट कर सकते हो, बट लेकिन एज लिमिट है। होता है ना एज लिमिट एग्जाम्स में होती है, बहुत सारे एग्जाम में क्या होती है ट्वेंटी एट ईयर्स होती है, कुछ एग्जाम में थर्टी ईयर्स होती है। तो आपको एज लिमिट तो रखी जाएगी कि भाई अगर आप अपर एज हो गए, ज़्यादा एज के हो गए तो फिर तो नहीं दे पाओगे एग्ज़ाम। लेकिन नंबर ऑफ़ लिमिट्स की कोई वो नहीं है, जैसे यूपीएससी में होता है ना कि आप इतने अटैम्प्ट कर सकते हो, आईबीपीएस पीओ में भी आई थिंक होता है, मे भी होता है अटैम्प्ट, बट यहाँ पे प्रीलिम्स के लिए आपको कोई भी जो है वो रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, आप कितने भी नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट्स यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। आई थिंक ये सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे ना, एक एक करके पॉइंट्स को यहाँ पर हम क्लियर कर रहे हैं। आगे देखिए यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फिर से आपके बेनिफिट की बात हो गई। अब भाई आप अपना शेड्यूल भी खुद ही कर सकते हो। मान लीजिए एग्ज़ाम जो है वो अभी इतने सारे बच्चों का एग्ज़ाम हो गया, अब यहाँ पे तो SSC के दस बीस लाख लोग हो जाते हैं, BANK के दस बीस लाख हो गए, रेलवे के तो लगभग लगभग समझ लो एक दो करोड़ लोग तो पेपर देंगे ही है, ठीक है। तो काफ़ी दिनों में ये कंडक्ट हो पाएगा। मान लीजिए एग्ज़ाम आपका टेन से लेके थर्टी तक इन इस डेट में है और आपका कुछ मान लीजिए बीच में कुछ प्रॉब्लम्स आ गई, आपका आपको चाहिए कि आपका जो एग्ज़ाम हो वो फिफ्टीन या सिक्सटीन को हो जाए, आप अपना सेंटर भी चूज़ कर सकते हो कि मैं यहाँ यहाँ एग्ज़ाम देना चाहती हूँ, तो आप ये सारे चीज़ों को भी शेड्यूल कर सकते हो। तो आप अपनी मर्ज़ी से परीक्षा के लिए पूरा जो शेड्यूल है उसे रख सकते हो। तो ये भी आपके लिए ही किया गया है। अब भाई इतनी सारी चीज़ें तो हो गई हैं, जैसे अभी हमने क्या क्या चीज़ों को कवर किया है कि भाई एक ही एग्ज़ाम होगा, ठीक है, प्रीलिम्स के लिए, सिर्फ प्रीलिम्स के लिए एप्लीकेबल है, बाकी फिर टायर टू टायर थ्री अलग अलग हो जाएंगे, तीन साल के लिए वैलिड हो जाएगा, टोटल बारह लैंग्वेजेस में आपको एग्ज़ाम मिलेगा। अब एक और क्वेश्चन यहाँ पे आता है, वो क्या, जैसे आप SSC का पेपर देते हो तो भाई वहाँ पे आपका जो टेंथ लेवल के पेपर अलग होते हैं SSC का, बाकी में भी होते हैं, ट्वेल्थ लेवल का पेपर अलग होता है और ग्रेजुएशन लेवल का पेपर अलग होता है, ठीक है। अब यहाँ पे कैसे होगा, तो देखिए कोई दिक्कत नहीं है भाई, जो टेंथ वाले पेपर होंगे वो उनका सी जो C E T common eligibility test है वो दो बार होगा, ट्वेल्थ वालों के लिए दो बार होगा एंड ग्रेजुएशन वालों के लिए दो बार होगा। ऐसा मिक्स नहीं होगा कि भाई ग्रेजुएशन वाले टेंथ ट्वेल्थ में मिक्स हो जाएंगे, ठीक है, ये मिक्स नहीं होंगे, सबका अपना अपना जो है वो CET होगा, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट भी आई थिंक क्लियर हो गया होगा। तो ये जो था वो बहुत ही हेल्पफुल भी रहेगा और थोड़े से इसके आपके लिए डिसएडवांटेज भी हो सकते हैं, बिकॉज एक पेपर है और एक पेपर में इतने सारे बच्चे बैठेंगे तो मेरिट बहुत हाई जाएगी। इसके बाद डिसएडवांटेज SSC में थोड़ा हो सकता है, बिकॉज क्या होता है ना, जैसे आपने टेस्ट क्लियर कर लिया, उसके बाद आपकी SSC में जॉब लगी और आपकी बैंकिंग में जॉब लग गई, ठीक है। मान लीजिए आपने दो टेस्ट क्लियर कर लिए SSC और BANK की। अब अगर आपने SSC में नहीं जाना चाहते हो तो वहाँ पे आप नहीं गए, वहाँ पे आपने अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं गए, तो आपकी जो सीट होगी वो जो है वो खाली हो गई, तो SSC उसे फिल नहीं करता है। SSC दोबारा से क्या नहीं करता, दूसरी लिस्ट नहीं निकालता है। तो यहाँ पर आपकी लिस्ट, आपकी जो सीट थी वो ख़त्म हो गई, वो किसी को नहीं मिलेगी। तो थोड़ा सा ये प्रॉब्लम हो सकती है। बाकी BANK में नहीं होगी क्योंकि BANK तो दूसरी लिस्ट निकाल देता है भाई, अगर उसके पास सीट बच जाती है तो, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बट SSC में थोड़ा सा हो सकती है। तो ये था nra के बारे में और CET के बारे में कि क्या है ये, कैसे एग्ज़ाम होगा। सो अब आपको थोड़ा सा ज़्यादा तैयारी करनी पड़ेगी क्योंकि अब आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़नी होंगी। जैसे पहले क्या होता था, बैंकिंग में हम स्टैटिक जीएस नहीं पढ़ते थे, ठीक है, और जो SSC वाले थे वो बैंकिंग जीएस नहीं पढ़ते थे, थोड़ा सा इंग्लिश में अलग-अलग सिलेबस होता था। तो अब आपको सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, इसलिए आप कोई भी क्लास को मिस ना करें। current affairs में ये ना कहें कि भाई ये हमारे में नहीं आता, वो हमारे में नहीं आता, आप सब कुछ इक्वल है, ठीक है, आप सब कुछ पढ़ना पड़ेगा। सो थोड़ी सी मेहनत तो और करनी पड़ेगी। अब थोड़ा सा यहाँ पे आपको वैसे भी बेनिफिट्स भी मिल रहा है भाई, तीन सालों के लिए वैलिड हो जाएगा, प्रीलिम्स बार बार नहीं क्लियर करना पड़ेगा, सीधे आप मेंस दे सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए की जा रही हैं, तो थोड़ा सा आप भी क्या करें, प्रयास करें, ठीक है, सफलता ज़रूर मिलेगी, ठीक है। तो ये था आज की हमारी वीडियो। आई थिंक इसके बारे में सब चीज़ क्लियर हो गई होंगी। अब अगर कोई भी इसको लेकर डाउट हो तो क्वेश्चन हम उसे कमेंट करके पूछ लें कि भाई ये चीज़ें हमें समझ में नहीं आई या ये एग्ज़ाम कैसे होगा, हम कैसे तैयारी करें, तो वो सारी चीज़ें आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। तो कमेंट करके पूछ लें कोई डाउट हो तो। बाकी मेरी तरफ से मैंने आपको सारी चीज़ें आई होप सो क्लियर कर दी हैं। So thank you everyone, thank you for watching this video and ऐसे ही वीडियोस को देखते रहें, आपके लिए ऐसे ही हम जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें होंगी वो सारी कवर अप करेंगे। सो चलिए मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। एंड जो संडे का शेड्यूल है ग्यारह बजे का, वो बिल्कुल भी मिस ना करें। आपका जो वीकली current अफेयर का रिवीजन होगा लाइव क्लास में, ठीक है, तो उसे ज़रूर अटेम्प्ट करें। Thank you.